C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है पाठ्थे चर्या पर आधारित श्रिंखला ध्वानी शाला तो आईए चलते हैं कक्षा 2 की ध्वानी शाला में बच्चो आईए हम आज एक द्वा को पढ़ते हैं जो आपकी अप्तदाई अर्दु की दूसरी जमात में शामिल है द्वा का एहतमाम आम तोर पे असेंबिली में किया जाता है और इसका मकसद यह होता है कि हम एक अच्छी शुरुआत करें हमारा दिन अच्छा गुदरे और हमें एक नजम जब्त के पाबंद नजर आए इस से हमें वक्त की पाबंदी का भी पता चलता है हमारे अंदर खुद एतमादी पैदा होती है सभी तालिबिन में एक साथ जमा होते हैं हर क्लास के और वहां एक डिस्सिप्लिन नजर आता है तो आईए इस नजम को हम शुरु के मालिक, दुनिया और जहान के मालिक, दूसरा तुछ सा कोई नहीं है, तुछ सा धाता कोई नहीं है, बख्ष हमारे जिस्म को ताकत, बख्ष हमें मेहनत की यादत, हिम्मत दे कुछ काम करे हम, जग में रोशन नाम करे हम, इसे नदम को लिखने वाले शफियु दीन नईयर ह लिखी है उन्ही की नदमों में से उनके कलाम से एक नदम यहां पर ली गई है जो पांच अशार पर मुस्तमिल है तो आईए इस नदम को एक बार हम फिर पढ़ते हैं इसके पढ़ने के अंदास पर आप गोर कीजे कि हमें बहुत तेद नहीं पढ़ना है बहुत रुक रुक क हैं कि नदम के तरीके से पढ़ी गई है ना की नसर के तरीके से तो आईए दुआ को एक बार फिर हम पढ़ते हैं ऐए दुनिया के बाग के माली ऐए अपने बंदों के वाली दिल के मालिक जान के मालिक दुनिया और जहान के मालिक दूसरा तुच्सा कोई नहीं है तुच् बख्ष हमारे जिस्म को टाकत, बख्ष हमें मेहनत की आदत, हिम्मत दे कुछ काम करे हम, जग में रोशन नाम करे हम. बच्चों आपने ये नजम सुनी, आपको अच्छी लगी होगी, जब हम कोई नया काम शुरू करते हैं, या सुबह होती है, तो सबसे पहले हमें खुदा का नाम, बख़गवान का नाम हम लेकर उस काम की शुरुआत करते हैं, और हमारा ये यकीन होता है, ये इतमाद होता है कि हम जो भी काम करेंगे वो पूरे तरीके से होगा, अच्छा होगा, जब काम अच्छा होगा तो हमें सुकून भी मिलेगा, इसी वज़े से इस दुआ की आहिमित का अंदादा किया जा सकता है, इसके शुरू के तीन अशार, यानी छे लाइन हमें, एक शेर में दो मिसरे होत आई अपनों बंदों के वाली, ये एक शेर हो गया, या इसके दो मिसरे हो गए, या दो लाइन हम कह सकते हैं, तो इसमें खुदा को क्या कहा गया है, आप समझ सकते हैं कि बाग का माली कहा गया है, तो बाग किसे कहा गया है, यानी पूरी दुनिया को एक बाग तसवर किया गया है और जिस तरह से माली उस बाग की देखभाल करता है रखवाली करता है उसके बारे में अपनी मेहनत से उसको सजाता है सवारता है कब उसको पानी देना है कब जो एक हाद देनी है कब उसको जो है उसकी पतिया का तरनी है टेहनिया का की है वगएरा वगएरा तो इसी त मिस्रे में वाली इस्तेमाल हुआ है तो वाली का मतलब भी आका होता है या मालिक होता है और पहले मिस्रे में माली कहकर ख़दा से ही मुराद लिया गया है कि वो बाग का माली वही है यानि पूरी दुनिया का मालिक वही है वही समय पर बारिश भी करा सकता है मौसमों को तब् कि इसको करने वाला कोई कोई बहुत बड़ी जात है कोई बहुत बड़ा सुपर पावर है जो इस निजाम को चला रहा है जाहिर सी बात है कि सुप होती है और शाम होती है एक मकररा वक्त पे सूरज निकलता है और डूब जाता है रात आती है फिर सुप होती है तो ये सारा न ताला है भगवान है या उसे आप और कोई नाम देना चाहें तो दे सकते हैं आए दोसरे में शेर पे गोर करते हैं कि दिल के मालिक जान के मालिक दुनिया और जहान के मालिक अब यहां जान के मालिक और जहान के मालिक तो यह जान और जहान आप देखते हैं कि एक तरह से यह हम कहते हैं कि काफिया है या इसमें तुक है इस्तमादगा तुक बंदी की गई है कि जान और जहान यानी एक जैसी आवास पर यह अलफास खत्म होते हैं दिल के मालिक जान के मालिक यह कौन किसे कहा गया है यानि अल्ला ताला को खुदा को भगवान को कि हमारे दिल का मालिक वही है, हमारी जान का मालिक वही है, जब चाहे तो हमारी जान ले भी सकता है, हमारे दिल की धरकन को रोक सकता है, यानि वह हमारे बस में नहीं है, अगर एक बार हम सास लेते हैं, सास निकालते हैं, तो यह सब हमारे हिसाब से नहीं है, बलकि इस नदाम को चलाने वाला, इस स जो है हमा जो जो कुछ है उसी की देन है और अगर हम यह चाहें कि हमारी जान हमारे अपने हाथ में है तो यह हमारा एक बहुत बड़ा बहुत बड़ी गलती है बहुत अच्छा नदरिया नहीं है इसलिए कि एक बात यहां पर वाज़ करना चाहता हूं कि खुदकुशी जिसे हम सुषाइट कहते हैं वो जाहिर से बात है कि कि किसी भी मदब में उसको जायद नहीं कहा गया है कि हम यह नहीं कह सकते हैं कि हम अपनी जान के मालिक है जब चाहें हम अपनी जान खत्म कर ले ऐसा नहीं है इसलिए कि आपकी जान का मालिक तो सिर्फ अल्ला ताला है यह उस की जात है जो सुपर पावर है और कोई नहीं है इसी तरह उसे दुनिया और जहान के मालिक कहा गया है वो दुनिया का भी मालिक और जहान का मालिक अब यहां बच्छों गोर कीजिए कि दुनिया भी लफ इस्तमाल हुआ है और जहान का मतलब दुनिया ही होता है यानि एक ही मि इस्तमाल किये गए हैं कि दुनिया और जहान आप ये सवाल कर सकते हैं कि दोनों लफ़ों को इस्तमाल करने की क्या जरुवत थी हम एक ही लफ से काम चला सकते थे लेकिन नहीं ऐसा नहीं है अगर ये नसर में होती यानि ये चीज़ परोज में होती तो वहां इसी गुंजाइश नहीं थी लेकिन नदम में जो बात की जाती है पोएम में जो बात की जाती है पोएट्री में इधारे ख्याल जो किया जाता है तो वहां बहुत सारी पावंदिया होती है सबसे बड़ी चीज ये कि वहां वजन होता है दो लाइनों का जो वजन बराबर होना चाहिए ताकि ना कोई लब्द ज़ादा हो ना कोई कम हो तो इस तरह से हम देखते हैं कि दुनिया और जहान के मालिक कहे कर पहले मिसरे दिल के मालिक, जान के मालिक से बराबर कर दिया गया है और दोनों को अगर हम तरन्नुम से पढ़ना चाहें यानि गाह कर पढ़ना चाहें, मुस्यकी के साथ पढ़ना चाहें तो वो उसमें कोई कमी बेशी नदन नहीं आगी और टरन्म के साथ हम आसानी से पढ़ सकते हैं और अगर फर्द कर लिजे कि दुनिया और जहान जहान की जगह हम संसार ले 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 तो संसार में हमारे पास पांच हरूफ आ जाते हैं यानि पांच हर्फ सीन भी है नून भी है फिर सीन है फिर अलिफ है फिर रहन और जब कि जहान में सिर्फ चार हर्फ हैं तो हम एक दूसरे को रिप्लेस नहीं कर सकते यानि संसार की जहान की जहान संसार को नहीं लाए सकते यहां पर इसलिए कि वजन हमारा बढ़ जाएगा और हम फिर उसको तरन्म से नहीं पढ़ सकते उसको गा कर नहीं पढ़ सकते तो नदम की बहुत सारी पावंदिया होती है जिसका शायर इतमाम करता है और कभी कभी ऐसा होता है कि एक ही माने के लिए उसको कई जैसे एक ही माने के लफ़ इस्तमाल करने पड़ते हैं और एक ही माने देने के लिए कई लफ़ इस्तमाल करते हैं अब आईए अगला शेयर लेते हैं दूसरा तुछसा कोई नहीं है तुछसा दाता कोई नहीं है दूसरा तुछसा कोई नहीं है इस पूरी काइनात में पूरे यूनिवर्स में तुम्हारे जैसा देने वाला कोई नहीं है एक ही तूही ऐसा है जो दे कर कभी वापस नहीं मागता, उसका तकाजा नहीं करता आप लोग तो अगर दुनिया धारी में आप देखें, आप दुनिया में किसी ने आपकी मदद की तो हमारा भी फर्द बनता है कि उसका इहसान चुका है और अगर उसने हमारे कुछ माइस से मदद की है कुछ पैसों से मदद की है रूप्यों पैसों से मदद की है तो जाहिर से बाज़ अकिएफ़ वक्ता आगए वो उसका तकादा भी करेगा तो और दूसरी लेकिन खुडा से वो बह माईस locks solution अमिदन नहीं हैं वो निराकार है हर आदमिकत कोई ना कोई याकार हर चीज की कोई ना कोई शकल होती है जिसको हम उसकी शकल से पहचान लेते हैं गाड़ी है तो उसकी शकल से पहचान लेते हैं यह अलग बात हैं अलग अलग कमपनिया है अलग अलग साइज है यह और कोई चीज़ है तो हर नहीं आता लेकिन हमारा यकीन होए कि हर जंगा हमें देख भी रहा है और हमें सुन भी रहा है हाजर और नादर जिसको हम कहते हैं कि यह मौजूद भी है और देख भी रहा है तो दूसरा तुस्सा कोई नहीं है यहां थोड़ी सी एक वज़ात और हम करना चाहेंगे कि कुरान में एक आयत है कि सूरत है कुल हो लाह हो आहद यह कलाम पाक की एक है मादूद आल्ला ताला ने अपने बारे में कहा है और उसमें यह इशारा दिया है कि लोगों से कह दीजे कि आल्ला एक है आहद का मतलब एक है वाहिद का मतलब भी एक होता है लेकिन आहद और वाहिद मे मिट सकती है कहीं और में मौझूद हो सकती है लेकिन अहद अगर जब काईद कहती है अल्ला ताला ने खुद अपने बारे में तो पूरे यूनिवर्स में उसकी कोई दूसरी मिसाल नहीं है बेमिसल है इसी वज़े से शायन एक बहुत बड़े कंसेप्ट को और बहुत मामूल कर दिन कि तुस्ता दाता कोई नहीं है नहीं वो एक वही ऐसा है जो कभी देकर वापस नहीं मांगता जो है जो भी जरुवत होती है उसी से पूरी होती है हमारी वो कभी हमारी जरुवतों को मना नहीं करता इंकान नहीं करता वो देता है तो फिर देकर देता नहीं तुस्त दाता कोई नहीं इस मिस्रे में इसी नक्ते को इसी ख्याल को पेश किया गया है तो ये तीन अशार आपने शुरू के देखे जिसमें खुदा की तारीख की गई है आए दुनिया के बाग के वाली आए अपने बंदों के वाली दिल के मालिक जान के मालिक दुनिया और जहान के मालिक दूसरा तुटसा कोई नहीं है तुटसा दाता कोई नहीं है इन तीन आशार में या छे लाइनों में शायर ने दूआ का जो हितमाम किया कि वो खदा की तार हमारे जिस्म को ताकत यानि खुदा की तारीफ करने के बाद अब वो शायर कहता है बख्ष हमारे जिस्म को ताकत जब जिस्म को हमारे ताकत बख्ष माने बख्ष ना माने देना अता करना बख्ष हमारे जिस्म को ताकत यानि हमारे जिस्म को ताकत देए तभी हम मेहनत कर सकत तो जब तक हमारे पास ताकत नहीं हो कि हम महनत नहीं कर पाएंगे तो पहले मिस्रे में यहाँ यह कहा गया है कि बख्ष हमारे जिसम को ताकत नहीं हमारे जिसम को हिम्मत ताकत दीजे तवानाई दीजे खुवत दीजे उसके बाद इसे शेर के दूसरे मिस्रे में बख्ष हम मेहनत की आध़त हमें ताकत तो दे दिया आपने जिसelect fique भी हमारे पास ताकत भी भी लेकिन अब हमें क्या करना है जग में जուरोशन नाम कैसे होगा और हम मिहनत की आध़त होगी ऐसा ना है कि हम बठै रहें और सारा कम हमारा हो जाएंगे मेहनत करने के लिए हमें भागदोर भी करने पड़ेगी, एक दूसरें से मदद भी लेनी पड़ेगी, एक दूसरें की मदद भी करने पड़ेगी। और आम तोर पर ये आदत ऐसी है, बेगर मेहनत के आम तोर पर कोई भी आदमी काम्याब नहीं हो सका है। तो शायर ने इसी बात को कहाई जोर दिया है कि हमें मेहनत की आदत करने की आदत दीजिए, बक्ष दीजिए हमें, हमारे अंदर अतनी हम्मत दीजिए कि हम मेहनत कर सकें इसी तरह अगले शेयर का पहला मिस्रा देखिए कि हिम्मत दे कुछ काम करे हम वहां तो पहले ताकत मागी फिर महनत के लिए दर्खास की अब फिर बात हिम्मत किया रहे हिम्मत दे कुछ काम करे हम हमारे अंदर ताकत भी आ गई, मेहनत भी हमने कर लेकिन हमारे अंदर अभी वो होसला नहीं है, वो हिम्मत नहीं है तो खुदा से वो द्वा कर रहा है शायर कि ऐ खुदा ताला, आया हम अल्ला ताला, आया खुदा वंदे करीम हमें हिम्मत दीजे कि हम कुछ काम करें कुछ काम दे मुराद ये कि जो भी हम करना चाहें जो भी शुरू करें उसमें हम कामयाबी अता करें जब हम कामयाब होगे तो जग में रोशन नाम करें हम तो जग यहां फिर जग माने दुनिया आ गई पहले एक दुनिया लबज आया था, उसका मुतबादिल आया था जहान और यहां फिर जग आ गया, तो जग के मुस्ते मुराद दुनिया है जग में रोशन नाम करें हम, तो यहां पर रोशन मानि अपने नाम को अच्छा नाम हमारा हो लोग उसको पहचाने, लोग उसकी तारीफ करें और हमारे काम की तारीफ हो रोशन नाम करने से मुराद यह है कि हमारी खुबियां लोगों तक पहुचें यहां एक लबज जो रोशन नहीं पढ़ेंगे, इसको रोशन पढ़ेंगे तो इस तरह से यह नद्म आप समझ गए होंगे, कि इसमें क्या खाद बात की गई है शायर ने पहले तीन आशार में, पहली च्छे लाइनों में खुदा की सिफात बयान की हैं, खुदा की खुबियां बयान की है और उन खुबियों के बयान करने के बाद, आखरी चार लाइनों में, वो कहता है कि हमारे जिसम को थाकत भी जरूँआ है हमें मेहनत की आदत करने की चाहिए, और हिम्मत भी दीजिए, ताकि हम दुन्या में रहकर अपना नाम रोशन कर सके तो बच्चों, अभी आपने देखा कि दुआ को पढ़ा गया यहां पर, उसकी खुबिया बयान की गई, उसका क्या मतलब है, वो भी वाज़े किया गया उमेद है कि आप नदम को अच्छी तरह से समझ गए होंगे और हम यह उम्मीद करते हैं कि आप इस नदम को याद करेंगे और अपनी असेमिली में भी पढ़ेंगे, अपने घर में भी पढ़ सकते हैं और इसको गुनगुना भी सकते हैं, तरन्नम से भी पढ़ सकते हैं और अपने वालदेन को यानि अपने पैरेंट्स को भी सुना सकते हैं और चुंकि आप स्कूल में आई हुए हैं और दो जबान की तालीम हासिल कर रहे हैं तो कोई जबान सीखने के लिए जैसा कि हमें मालूम है कि उसकी चार बुनियादी महारते होती हैं यानि सुनना बोलना पढ़ना और लिखना चुंकि सुनना और बोलना आप शुरू से करते हैं घर से ही महारतों को सीख रहे हैं उसमें और अधाफा होने की जरुवत हैं लेकिन दो महारतें बहुत अहम हैं और हैं यानि वह पढ़ना और लिखना और यहीं दो महारतें ऐसी हैं जो कि इसी इनसान की परसनालिटी को जाहिर करती है जब हम किसी को यह कहते हैं कि वो आदमी बहुत पढ़ा लिखा है तो इसका मतलब कि वो बहुत एजुकेटेड हैं और उसके अंदर यह दोनों इसकी ला रही हैं हम किसी को यह नहीं कहते कि वो बहुत सुना हुआ और बुला हुआ है कभी इसके दो महारतों से उसकी परसनालिटी का अंदादा नहीं होता बलकि अगर कोई एजुकेटर्ट है, कोई तालीम यासता है तो हम यहीं कहेंगे कि वो आदमी पढ़ा लिखा है तो पढ़ने और लिखने की दो महारते ऐसी हैं कि इसको सीखना बहुत जरूरी है जब तक ये दो महारते हम नहीं सीखेंगे, नहीं जानेंगे हम किसी जबान के बारे में ये दावा नहीं कर सकते कि हमने उस जबान को सीख लिया है तो आईए इस नदम के हवाले से वो कौन सी ऐसी खुबिया है ऐसे कौन से पॉइंट से नुकते हैं जिसकी वज़े से हम लिसानी महारतों को सीख सकते हैं तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो सुनने और बोलने की महारतों को क्योंकि आप घर से करते हैं आपने भाईयों से बात करते हैं बेहनों से पैरेंट से बात करते हैं दोस्तों से भी बात करते हैं गुस्तगू का जो भी माहौल होता है वो सुनने और बोलने तक महदूद होता है अब क्योंकि आप स्कूल में आगे हैं तो इस्कूल का एक नए माहौल है, आप एक नई दबान सीख रहे हैं, उस दबान की बारीकिया जानना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो यह हैं, जो कुछ आप बोलते हैं, जो कुछ आप सुनते हैं, क्या उसे आप लिख भी सकते हैं, यकीन लिख सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें मेहनत करने पड़ेगी हमें जो है कलम लेना पड़ेगा हाथ में और उस जबान को सीखना पड़ेगा चूंकि आप पहली जमाद के से आप गजर चुके हैं और उम्मीद है कि आपने हुरुफ तहज्य को भी सीख लिया होगा लफजों की अदाईगी पर भी आपको कुद्रत हासिल होगी होगी लफज बनाना भी सीख गए होंगे जमले भी लिख ले रहे होंगे आईए उसको मजीद कैसे हम आगे बढ़ाएं अपने मुकबलेरी यानि जखिरे अलफाद को कैसे आगे बढ़ाएं इस पर गोर करते हैं तो आपने इस दज़ में देखा कि ऐसे कई लफज आपको नए मिले होंगे जो आपको चौका रहे होंगे जैसे लफज है बाग के माली माली भी लफज आपने सुना होगा लेकिन खुदा के हवाले से यहाप माली के जो लफज आजा उसका भी हमें गोर करना है बाग को कैसे लिखा जाएगा एकते लफज होता है गैन की आमाज एक गाफ की आवाज अगर हम गाफ को सही तरीक erstmal नहीं अदा करते हैं तो बाग के बज़ाए बाग हो जाएगा और बाग का मतलब दूसरा होता है और भाग अगर हम कहेंगे घैन की आवाज निकालनी है तो हमें लफजों की सही अदा करना है उनका तलफ़ सही करना है तो इस तरह से हम देखते हैं कि पहला लज़िस में जो मुश्किला आया है वो वाली है बाग के तुक बंदी के हिसाब से बाग का काफिया इस्तमाल किया गया है वाली तो इसी तरह वाली में कौन कौन से हर्फ हैं वाली में कैसे लिखा गया है उस पर गोर करना है हमें खुद लिखना भी है इसी तरह दिल के मालिक, जान के मालिक, दुनिया और जहान के मालिक दुन्या के साथ जहान आया है तो जहान को भी हमें लिखना है हमें ये भी देखना है कि इसमें कितने हरफ हैं अगर हम इस लफ़ के हरूफ को अलग-अलग करके देखें तो उसमें जेम भी है, अलिब भी है, अलिब भी है और नून भी है यानी चार हुरोफ से मिलकर एक लफ़ बना है हमें ये देखना है कि इस लफ़ में कितने हुरोफ शामिल है उनकी बुनियादी शक्ल क्या है और जब मिलाकर लिखा गया तो कहां उन्हों हुरोफ की शक्ल बदल गई इसी तरह आप अगले मिस्रे में आएए दूसरा तुछसा कोई नहीं है ये तो आसान है फिर तुछसा दाता कोई नहीं है दाता एक नया लफ़ आजा है हो सकता कि आप पहले से सुनते रहे हो लिकिन दाता का मतलब यहां देने वाला है और दाता कैसी दिखा गया उत्वे भी गोर कीजे और आप खुद लिख कर उसकी कर सकते हैं इसी तरह बक्ष हमारे जिस्म को टाकत अब बक्ष और जिस्म, इसको हम बक्ष नहीं पढ़ेंगे जिस्म नहीं पढ़ेंगे बलकि बीच वाला का जो हर्फ है वो साकिन पढ़ा जा गया और मेहनत भी है, आदत भी है और हिम्मत भी है यानि हम यह सवाल भी कर सकते हैं कि ऐसे चार लफ़ों की वजाहत की तलाश करके लिखिए जिसके आखिर में ते इस्तमाल हुआ हो तो जाहिर दिवात है कि बच्चे इस पर गोर करेंगे किताब को देखेंगे और उन लफ़ों को तलाश करने की कोशित करेंगे जिसके आगे ते इस्तमाल हुआ है यानि ताकत, मेहनत, आदत और हिम्मत तो इस तरह हम देखते हैं कि लिखने और पढ़ने की बहुत सारी महारती इसमें दी गई है सबसे पहले तो यहीं दिया गया मश्क के साथ देखें कि पढ़िया और समझ ये तो यहां पढ़ने और समझ दे मुष्किल अलफास की बदाहत कर दी गई है इसकी दूसरी मश्क है कि इन सवालों के जवाब दीजिए इन सवालों के जवाब देने का मतलब ये कि हम जबानी भी दे सकते हैं और उसका लिखकर भी जवाब दे सकते हैं जबानी जवाब देना तो आसान है लिख उसका लिखकर देना जरा मुश्किल होता है लेकिन च्पूंकि हम सिकूर में आये हैं तो हमारा वास्ता ज़्वाथा तर लिकने और पढ़ने से होता है तो हमें ज़्या ज़्यादा लिखने की मुश्क करनी चाहिए इसमें चार सवालात दिये गए है कि दुन्या के बाग कमाली किसे कहा गया है जाहिर सी बात है कि इस सवाल का जवाब आसान हो गया है कि दुनिया के बाग का माली खुदा को कहा गया है अब उसी सवाल को थोड़ा सा पलक भी आ गया है इसका जवाब भी आप के लिए मुश्किल नहीं है आप आसानी से कह सकते है कि खुदा को दुनिया का मालिक कहा गया है दाता किसे कहा गया है ये भी आप समझ गये दाता का मतलब क्या है किसे कहा गया है आप इसका जवाब आसानी दे सकते हैं चौथा और आखरी सवाल इसका है कि हमें किस काम की आदग डालनी चाहिए शायर ने जिद बात पर जोर दिया है और वो यही कहा है कि हमें मेहनत की आद़ डालनी चाहिए हर चीज की मेहनत जरूरी है यानि कोई काम बेगे मेहनत के नहीं होता यहां पर दो नजरिया बलकिया सकता है एक तद्बीर का होता है एक तकदीर का है आम तोर पर लोग कहते हैं कि जो हमारी तकदीर में होगा वो हमको मिल जाएगा तद्बीर करने यानि कोशिद करने की क्या जरूरत है लेकिन ऐसा नहीं है तद्बीर सही लोग आगे बढ़ते हैं हमें यह नहीं मालूं कि हमारी तकदीर में क्या है लेकिन जब हम तद्बीर करते रहते हैं, कोशित करते हैं, मेहनत करते हैं तो हम आगे भी बढ़ते हैं और काम्याब भी होते हैं खाना आपके सामने लगा हुआ है बच्चो सब कुछ आपने मेहनत भी कर ली ताकत के साथ जिसमे की ताकत साथ आपने हासे बेकर लिया खाना पकर तयार भी हो गया आपके सामने रखा हुगा है लेकिन इतनी तो आपको महनत करनी है कि पलेट अपने हाथ ले जाएंगे और फिर अपने मूझ तक ले जाएंगे ताकि नेवाला आपके मूट में पहुच सके तो जो लोग तकदीर को मानते हैं तकदीर को नहीं मानते वो किसी गलत फाहिमी मेहत बलकि तकदीर से ही तकदीर से ही तकदीर बनती है हमें मेहनत की आदर डालनी चाहिए तकदीर से ही हम आगे बढ़ सकते हैं अब आईजे अगली सरसाइदे के नीचे दिवहे लफ़ों के हुरूफ अलग लग लिकिए कुछ लफ़ इसमें जो पहली बार इस्तमाल हुई है या नहीं समझ के लिखा गया है जैसे दौा, जिस्म, माली, जहान, रोशन ये पांच अलफ़ाद ऐसे लिए गए है अलफ़ाद लफ़ की जमा है लफ़ सिंगलर है यानि वाहिद और जब उसकी पिलूरल बनाएंगे तो जमा बनाएंगे तो अलफ़ाद हो जाएगा अलफ़ादों कभी मत कहिएगा अलफ़ादों गलत है बहुत सो लोग बोलते हैं जज़बातों, अलफाथों, ख्यालातों तो यह सब अलफाथ कहिए, जज़बात कहिए, ख्यालात कहिए उस जमा की जमाबत बनाईए तो आप समझ गए होंगे कि हमें क्या करना है इस मश्क के जरीए द्वा में तीन हर्फ हैं सब्सक्त कर्याज है。 अपने पैरण से Iraq युषन सकते एक दाल का लग लिखा गया है और ऐन अलिप को मिलाकर लिखा गया है आम तोर पे जो भी हर्फ बीच में आता है दर्मियान में या शुरू में आता है तो हुरूफ की शक्ल बदल जाती है लेकिन बाद में जो हर्फ आता है आम तोर पे उसकी शक्ल पूरी लिखी आती है सिर्फ एक हर्फ ऐसा है यानि तोई और जोई बलकि दो तो दो हर्फ ऐसे हैं जो चाहे शुरू में आए दर्मियान में आए या आखिर में आए उनकी शक्ल में कोई तबदीली नहीं होती इसी तरह इसका दूसरा लफ़ देखिए जिस्म, जिस्म में तीन हर्फ हैं यानि जीम, सीन और मीम वो अलग अलग कैसे लिखे जाएंगे तीन हरूफ सामने खाने में लिखना है इसी तरह माली, मीम, अलिफ और लाम ये यानि दो हर्फ को एक साथ मिलाकर लिखा गया है फिर लाम और ये को एक साथ मिलाकर लिखा गया है तो इसमें चार हर्फ हैं, इन चार हरूफ की बुनियादी शकल क्या होगी वो आपको सामने बने खाने में लिखना है इसी तरह अगला लफ़ जहान, जहान में भी चार लफ़ हैं, जीम, हे, अलिफ और नून आपने देखा कि अलिव के बाद जो नून है वो बिलकुल अलग लिखा गया है चूंकि हमने बताए कि ऐसे नो हुरूफ हैं जो अपने बाद आने वाले हुरूफ से नहीं मिलते तो आप जहान को कैसे लिखेंगे अलग अलग करके हुरूफ की शकल में सामने चार खाने दिये हो गए हर खाने में एक एक हर्फ को आप लोग लिखना है इसे तरह पांचवा हर्फ है रोशन रे भी है वाव भी है शीन है और नून आप इस पर गोर करेंगे रे के बाद वाव नहीं मिला हुआ वाव के बाद शीन से नहीं मिला है यानि इसमें दो हर्फ अलग अलग कर दिये गए हैं सिर्फ शीन और नून को मिला कर लिखा गया है तो आपके लिए आसानी ये हो गई कि रेक वाप उसी तरह लिखेंगे जैसे लफद में लिखा हुआ है वाओ को भी उसी तरह लिखेंगे जैसे लफ़ में लिखा हुआ है सिर्फ शीन को आपको अलग करना है और नून को अलग करना है अब आईए हरुफ को मिलाकर लफ़ बनाएए अगली मश्क यह है अभी आप तुमों मश्क कर रहते हैं कि आपके लफ़ में जो हरुफ दिये गए हैं उसमें क्यतने हरुफ शामिले वाला गलग उनकी शक्छ क्या है अब हरुफ को मिलाकर लफ बनाएए इन मश्क का मतलब यह होता है कि आप हरुफ को पहुछानते हैं कि नहीं पहुछानते हैं तो बच्चों अभी आपने देखा कि हम लफ़ों को हरुफ अलग कर रहते हैं, हरुफ को मिलाकर लफ़ों इसी तरह हम बना सकते हैं, फिर बहुत सारे जो है ऐसे मिसरे हैं जिनमें एक एक लफ़ों निकाल दिया गया है, उन लफ़ों की मदद से आपके खालू जिगों को तो इस तरह हम देखते हैं कि हम इस सबक के जरिये बहुत सी एकसरसाइस कर सकते हैं और अपने सुनने बोलने पढ़ने और लिखने की महारतों को फरोग दे सकते हैं, आखिर में कुछ अलफाद ऐसे दिये गए हैं जो पहली बार इस्तमाल हुए हैं यह हम समझते हैं कि इनक बहुत अच्छा नहीं होता, तो हमें जबान सीखने के साथ साथ हमें अपनी तहरीर पर भी तवज्ज़ देनी चाहिए ताकि हम बेहतर से बेहतर खुशकत लिख सकें जो हैं तो बच्चो अभी आपने यह सबक पढ़ा दोवा आपने सारी चीज़े सीखें लिए होंगे और सीखेंगे मश्क इत्पर करने के दरुवत हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका साथियो अभी आपने सुना पाठ्थे चर्या पर आधारित ध्वानी शाला निर्माण सहयोग मिनाक्षी कुगरेती और तनु गुप्ता ध्वन्यंकन शानु मुक्सीम और विकास सांगवान निर्माण वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नईदिल्ली भारत